उधारन दो यदि साइन थीटा बराबर पांच बटे तेरा हो तो शेश सभी त्रिकोण मिती अनुपात ग्याद कीजिए तो साइन थीटा बराबर पांच बटा तेरा दिया है और सेश त्रिकोण मिती अनुपात ग्याद करना इसका अर्थ है यह हुआ कि सेश त्रिकोण मिती अनुपात कास थीटा टेन थीटा कौसिक थीटा सेख थीटा और काट थीटा हुए तो इन अनुपातों के मान हमको ग्याद करना है जब sin theta का मान हमको दिया हूँ हम यह जानते हैं कि sin theta जो है वो किसी समकोंड त्रफुच की दो भुजाओं के अनुपात के रूप में लिखा जाता है तो 5 बटा 13 है तो समकोंड त्रफुच की दो भुजा है ये तो क्या इसके लिए हमको किसी एक समकोन तरफुच किया उशक्ता होगी जिसमें हम इसकी तीसरी भूजा ग्याद करें और तीसरी भूजा ग्याद करने के बाद फिर अन्य तरकोन मिती अनुपातों को हम ग्याद करें क्या हम बिना समकोन तरफुच बनाए भी इन त्रिकोर्ण मितिय अनुपातों को ग्याद कर सकते हैं तो हम ये ग्याद कर सकते हैं क्यों क्योंकि साइन थीटा और कॉस थीटा में भी एक संबंद है तेन थीटा और साइन थीटा और कास थीटा के मानों में भी संबंद है इसी प्रकार से साइन थीटा कौस थीटा के मान में संबंध है कौस थीटा और सेक थीटा के मान में संबंध है तेन थीटा और कौट थीटा के मान में संबंध है तो इन दोनों में जितने त्रकूण मिती अनुपात हैं उन में किसी न किसी रूप में हम संबंध देखते हैं तो हम उन्ही सर्वसमिकाओं और उन्ही संबंधों का उप्योग करके भी अन्य तरकोण मितियन पातों को ग्याद कर सकते हैं जैसे साइन थीटा और कास थीटा में क्या संबंध होता है अर्थार, sin square theta धन cos square theta बराबर एक हमको दिया हुआ है sin theta का मान 5 बटा 13 और यदि यहाँ पर हम sin theta का मान रखते हैं तो cos theta का मान ग्याद कर सकते हैं तो इसको हम इस रूप में लिख सकते हैं cos square theta is equal to 1 minus sin square theta हम यहाँ sin theta का मान रखेंगे पर इसके पहले हम इसको इस रूप में लिखेंगे cos square theta is equal to 1 minus sin theta का वर्ग हमको sin square theta का मान नहीं पता है हमको पता है sin theta का मान इसलिए हम sin square theta को इस रूप में लिखेंगे cos square theta बराबर 1 minus sin theta का मान है 5 बटा 13 तो हम रखेंगे यहाँ पर 5 बटा 13 इसका करेंगे वर्ग cos square theta बराबर 1 minus 5 बटा 13 का वर्ग का मतलब है 5 का वर्ग तो 5 का वर्ग होता है 25 और 13 का वर्ग तो 13 गुणा 13 जब हम करेंगे तो हमको मिलेगा ये 179 cos square theta बराबर इसको हम और सरल करेंगे तो इसका लगुत्तम होगा यहां पर 1 के नीचे में 1 है तो 1 और 179 इन दोनों का जो लगुत्तम होगा वो 179 ही होगा एक से फिर इस 179 को भाग करेंगे 179 आएगा फिर 179 से इस 179 को भाग करेंगे तो एक आएगा और एक का गुणा इसके अंश से गुणा होगा तो पच्चीस से होगा तो यह हो जाएगा पच्चेस अब हमारे पास कास स्क्विर थीटा बराबर 179 में से पच्चीस घटाएंगे कितना आएगा यह नो में से 5 घटाते हैं 4 दीख रहा है 6 में से 2 घटाते हैं 4 दीख रहा है और यह फिर एक तो हम देख रहे हैं यहाँ पर कि यह 144 आ रहा है 144 बटा 179 अर्थात एक कास स्क्विर थीटा का मान हमको मिला है 144 बटा 179 कास स्क्विर थीटा बराबर 144 बटा 179 है तो 144 को हम लिख सकते हैं 12 गुना 12 गुणनखन के तौर पर और 179 को लिख सकते हैं 13 गुना 13 कास स्क्विर थीटा बराबर 12 गुना 12 है इसका मतलब है 12 का वर्ग और 13 गुना 13 है इसका मतलब 13 का वर्ग अर्थात 12 बटा 13 का वर्ग तो इसको हम लिख सकते हैं 12 बटा 13 का वर्ग दोनों पक्षों का हम ले लेते हैं वर्गमूल वर्गमूल लेने पर हम इसको ऐसे लिखेंगे कास स्क्वेर थीटा इसका वर्गमूल ऐसे और ऐसे ही वर्गमूल के भीतर लिखेंगे 12 बटा 13 का वर्ग तो वर्ग मूल लेने से ये वर्ग जो है खतम हो जाएगा वर्ग मूल का चिन भी हट जाएगा इसी तरह से यहां भी वर्ग खतम हो जाएगा वर्ग मूल का चिन भी हट जाएगा तो अब हमको यहां मिलेगा कॉस थीटा बराबर बाराबटा तेरा अब आपने देखा कि साइन थीटा का मान दिया था हमने सर्व समीका का उप्योग किया और कास थीटा का मान ग्याद कर लिया दू मान हम और ग्याद कर सकते है साइन थीटा यदि दिया है तो साइन थीटा और कास थीटा में हम संबंद जानते है तो कॉसेक थीटा का मान लिख सकते हैं वैसे अब कास थीटा हमको मिल गया है तो कास थीटा और सेक थीटा में कोई संबंध है क्या तो कास थीटा और सेक थीटा में भी संबंध होता है तो यहां हम देखें कि sinθ और कॉसेक थीटा में क्या सम्मंद होता है तो sinθ बराबर होता है एक बटा कॉसेक थीटा की अब चुँकि sinθ का मान दिया है और हमको कॉसेक थीटा का मान चाहिए तो इसको हम ऐसे लिख लेते हैं कॉसेक थीटा बराबर एक बटा sinθ और यहां पर हम sinθ का मान रख लेंगे कॉसेक थीटा बराबर एक बटा sinθ लिखा हमने अब हमको sinθ का मान दिया हुआ है तो हम एक के बटे में sinθ का मान रखेंगे तो sine theta का मान कितना दिया है हमको sine theta का मान है 5 बटा 13 तो इस तरह हमने cosθ का मान लिखा 1 बटा 5 बटा 13 फिर यह संख्या उलट जाएगी क्योंकि हम यह जानते हैं कि 1 बटा a बटा b यदि हम लिखते हैं कहीं पर तो इसको हम लिख देते हैं b बटा a तो इसलिए इसको हम लिखेंगे कॉस एक थीटा बराबर तेरह बटा पाँच इसी प्रकार से कॉस थीटा और सेक थीटा में भी कोई संबंद है तो हम यह जानते हैं कि सेक थीटा कॉस थीटा का व्युतकरम होता है व्युतकरम होता है इसका मतलब सेख थीटा बराबर एक बटा कॉस थीटा अब चूंकि कॉस थीटा का मान हमको दिया है हमने अभी ग्यात किया कॉस थीटा का मान तो कॉस थीटा का मान है बारा बटा तेरा तो यहां हम लिखेंगे एक बटा बारा बटा तेरा और फिर जैसे हमने कॉस एक थीटा का मान उलट कर लिखा था वैसे ही इसको जब हम लिखेंगे तो सेक थीटा बराबर होएगा तेरा बटा बारा साइन थीटा का मान मालूम है कास थीटा का मान मालूम है क्या हम टेन थीटा का मान ग्याद कर सकते हैं ग्याद कर सकते हैं क्यों क्योंकि 10 थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा के तो यदि हमको सुत्र पता हो आपस में संबंध पता हो तरिकोण मितियन पातों के तो हम मन ग्याद कर सकते हैं sinθ का मान हमने यहाँ पे लिखा है 5 बटा 13 और cosθ का मान हमने लिखा है 12 बटा 13 तो हम इसको इस ढंक से लिखेंगे अब 10θ बराबर 5 बटा 13 और इस अंख्या हम उलट देंगे तो क्या इसको हम ऐसा लिख सकते हैं तेरा बटा बारा हम इसको ऐसा लिख सकते हैं अब यहां से तेरा और तेरा कट जाएगा तो तेरा और तेरा यहीं हम कटा देते हैं तो सरली कृत करने के बाद हमारे पास बचता है पांच बटा बारा तो टेन थीटा का मान क्या मिला? पांच बटा बारा अब एक त्रिकोंड मेती अनुपात और बचा और वो त्रिकोंड मेती अनुपात है काट थीटा तो क्या टेन थीटा और काट थीटा में भी कोई संबंद है तो हमको यह पता है कि काट थीटा टेन थीटा का व्यूतकरम होता है तो हम फिर यहाँ पर cotθ का मान 10θ के मान की साहयता से ग्याद कर सकते हैं cotθ बराबर हम लिख सकते हैं 1 बटा 10θ और 10θ का मान हमने अभी निकाला है 5 बटा 12 तो cotθ बराबर 1 बटा 5 बटा 12 फिर हम इसको क्या लिख पाएंगे यदि हम देखें तो फिर यह संख्या उलटकर 12 बटा 5 लिखी जाएगी क्योंकि इसके पहले भी हमने ऐसे ही उलटकर लिखा था तो यह संख्या अभी cotθ का मान उलटने पर संख्या को उलटने पर हम लिखेंगे cotθ बराबर 12 बटा 5 हमने इस तरह से सारे त्रिकोण मिती अनुपात ग्याद कर लिए तो आपने यह देखा कि यदि एक त्रिकोण मिती अनुपात ग्याद हो और समकोण त्रिभुच बनाने की जरत ना हो तो भी हम त्रिकोण मिती अनुपातों को ग्याद कर सकते हैं